Welcome everyone, this is Ani Ray. In this episode we'll discuss benefits of water fasting. Let's roll the intro.
Yeah, I've been running and running to keep it a hundred. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it.
All right, so पिछले कई वीडियोस में मैंने आपको फास्टिंग के बेनिफिट्स के बारे में बता के रखा है और मैं खुद पिछले 10 साल से भी ज़्यादा टाइम से intermittent fasting diet plan follow करता हूँ because इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलता है। लेकिन पिछले कुछ टाइम से water fasting बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। वैसे एक बात बता दूँ, water fasting जो प्रोसेस है वो एशियन टाइम से चली आई हुई है, लेकिन रिसेंटली काफ़ी सारे न्यूट्रिशनिस्ट, साइंटिस्ट और काफ़ी सारे Bollywood and Hollywood celebrities water fasting follow करते हैं, इसलिए ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। तो आज के एपिसोड में हम जानेंगे कि water fasting क्या होता है, इसके बेनिफिट्स क्या होते हैं, इसको करने का सही तरीका क्या होता है और साथ ही में ये जानेंगे कि किन लोगों को water fasting नहीं करनी चाहिए। बट वीडियो स्टार्ट करने के पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आपने मुझे अभी तक INSTAGRAM पे फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहां जाके जरूर फॉलो करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का एपिसोड। सबसे पहले आसान शब्दों में समझते हैं कि water fasting होता क्या है। Water fasting वर्ड से आप समझ गए होंगे कि इस फास्टिंग के दौरान आप कोई भी सॉलिड फूड पार्टिकल्स का इंटेक नहीं कर सकते हैं। I mean to से सिर्फ आपको पानी पे ही रिलाई करना पड़ेगा। इनिशियल स्टेज में आप एक या दो दिन का फास्टिंग कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको इफेक्टिव रिजल्ट चाहिए तो आपको कम से कम वन वीक का water fasting करना पड़ेगा, तभी जाके आपको प्रॉपर रिजल्ट्स मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं water fasting के बेनिफिट्स क्या-क्या है। नंबर वन पे आता है वेट लॉस। हमारी बॉडी नामक जो इंजन है ना, वो दो फ्यूल सोर्सेस से चलती है। जो प्राइमरी सोर्स है वो होता है कार्बोहाइड्रेट, जो ब्रेक डाउन होके ग्लूकोज बनता है और हमारी बॉडी में एज अ ग्लाइकोजन स्टोरेज रहता है, जिससे हमारी बॉडी सही तरीके से फंक्शन करती है। और water fasting के दौरान जब आपकी बॉडी के पास कोई फ्रेश सोर्स ऑफ एनर्जी नहीं होती बॉडी को ऑपरेट करने के लिए, इस टाइम पे वो सबसे पहले ग्लाइकोजन स्टोरेज को खाली करती है। और जब आपकी बॉडी के पास कुछ भी ग्लाइकोजन स्टोरेज नहीं होता, तब वो आपके बॉडी में डिपॉजिट जो फैट रहती है उसको एनर्जी में कन्वर्ट करती है और इस प्रोसेस को केटोसिस भी बोलते हैं। मैंने ऑलरेडी केटोसिस के ऊपर डिटेल वीडियो बना के रखा है, तो आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा। और केटोसिस के दौरान आपकी बॉडी में जितने भी डिपॉजिट फैट सेल्स रहते हैं वो ब्रेक डाउन होकर एनर्जी में कन्वर्ट हो जाते हैं। इस वजह से आपको effective fat loss and weight loss भी मिलता है। Number second, improve your digestion and boost your metabolism. बचपन से हम कंटिन्यूअस बेसिस पे कुछ ना कुछ खाते रहते हैं और इस वजह से हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसे कभी भी रेस्ट नहीं मिलता। और जब भी हम water fasting करते हैं, इस दौरान आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको काफ़ी ज़्यादा रेस्ट मिल जाता है और साथ ही में आपका मेटाबॉलिज्म भी बूस्ट हो जाता है। और जब आप बैक टू रूटीन आ जाते हैं, इस टाइम पे आप देखते हैं कि आपका डाइजेस्टिव सिस्टम बेटर फंक्शन कर रहा है और साथ में आपका जो मेटाबॉलिज्म है वो भी बूस्ट हो जाता है। नंबर थर्ड, water fasting के दौरान आपका ब्लड प्रेशर लेवल, आपका ब्लड शुगर लेवल और साथ ही में आपका जो कोलेस्ट्रॉल लेवल है ये भी कम होता है, जिससे आप ज़्यादा हेल्दी महसूस करेंगे। Number four, detox and heal your body.
जब मैंने इंटरमिटेंट फास्टिंग डाइट प्लान का वीडियो बनाया हुआ था, उसमें मैंने एक्सप्लेन किया था कि हमारे बॉडी के अंदर हीलिंग फैक्टर्स ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, लेकिन इसका एक ड्रॉबैक है, या तो ये आपका खाना पचा सकता है या आपकी बॉडी को हील कर सकता है। और water fasting के दौरान आपकी बॉडी के पास कुछ भी डाइजेस्ट करने के लिए नहीं होती है, इसलिए पूरा फोकस आपकी बॉडी को हील करने के लिए लगाती है। साथ ही में water fasting से आपकी किडनी एंड लीवर और साथ में होल बॉडी डिटॉक्स हो जाती है और जब आप ये प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं आप बेहतर महसूस करते हैं। Number fifth, autophagy. Water fasting के दौरान आपकी बॉडी में ऑटोफेजी प्रोसेस स्टार्ट हो जाते हैं। इस वजह से आपकी बॉडी में जितने भी डेड सेल्स है, इनएक्टिव सेल्स है या फिर कैंसर सेल्स है, हमारी बॉडी इसको रीयूटिलाइज करती है और इस वजह से जितने भी क्रॉनिक डिसीजेज है इससे आपको छुटकारा मिल सकता है। Number six, prevention of cancer. Jason Fung ने रिसेंटली एक स्टडी में शो किया हुआ है कि अगर आपने वन वीक तक water fasting किया जिससे आपका 70% कैंसर होने के चांसेस कम हो जाएंगे, इसलिए ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव प्रोसेस है। Number seven, glowing skin. Water fasting के दौरान आपके बॉडी में जितने भी टॉक्सिन्स है वो आउट हो जाते हैं, साथ ही में आपका जो ब्लड है वो प्यूरिफाई हो जाता है। इस वजह से आपकी जो स्किन है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो जाती है। Number eight, improve your mental health. Water fasting के दौरान आपका फोकस एंड कंसंट्रेशन इंप्रूव होता है, साथ ही में ये आपके कॉर्टिसोल एंड स्ट्रेस लेवल को कम करता है और साथ ही में ये आपके सारे हार्मोन्स को बैलेंस कर देता है। इस वजह से आपका जो मेंटल हेल्थ है वो इम्प्रूव होता है। अब बात कर लेते हैं water fasting करना कैसा है। तो जब भी आप water fasting प्लान कर रहे हैं उसके कुछ दिन पहले से एक न्यूट्रिशियस और high protein diet plan follow करिए एंड then आपको water fasting में स्विच करना है। और जब भी आप water fasting कर रहे हैं तब अपने बॉडी को अच्छे से हाइड्रेट करिए, because 30% जो वाटर रहता है वो आपके फूड सोर्सेज से भी आता है और जब आप कोई भी फूड सोर्सेज नहीं ले रहे तब आपको अपना वाटर इंटेक बढ़ाना पड़ेगा। अपने स्लीप साइकिल को इम्प्रूव करिए, तभी जाके आपकी बॉडी अच्छे से रिकवर हो पाएगी। अगर आप जिम जाते हैं तो कुछ दिन के लिए बहुत लाइट वर्कआउट करिए या फिर सिर्फ वॉक या फिर घर पे ही योगा कर सकते हैं। साथ ही में अपने विटामिन लेवल को मेंटेन करने के लिए आप मल्टीविटामिन का यूज़ कर सकते हैं। इनिशियल स्टेज में आप एक या दो दिन वाटर फास्ट स्टार्ट करिए एंड धीरे-धीरे आप इसका पीरियड बढ़ा सकते हैं। और water fasting प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद एक साथ आपको ज़्यादा खाना नहीं खाना है, because आपकी बॉडी यूज टू नहीं होगी और अगर आपने ज़्यादा खाना खाया तो आपकी बॉडी में डिसफंक्शन हो सकता है। इसलिए स्मॉल स्मॉल पोर्शन में आप खाना खाइए और साथ में न्यूट्रिशियस डाइट खाना चाहिए। और जब भी आप water fasting करते हैं तब आपकी बॉडी का जो ग्लाइकोजन स्टोरेज रहता है ना वो खत्म हो जाता है और इस वक्त पे अगर आपने ज़्यादा खाना खाया तो फिर से वो रिफिल हो जाएगा और अगेन आपको सडन वेट गेन दिख सकता है। अब बात कर लेते हैं water fasting किन लोगों को नहीं करना चाहिए। तो जो लोग भी अंडर वेट है या फिर ईटिंग डिसऑर्डर है, साथ में जो भी प्रेग्नेंट वुमेन है या फिर लैक्टेटिंग वुमेन है उनको नहीं करना चाहिए। और जिनकी भी एज 18 ईयर से कम है या फिर 70 ईयर से ऊपर है उनको भी water fasting नहीं करना चाहिए। और जिनको भी टाइप वन टाइप टू डायबिटीज़ है उनको भी water fasting नहीं करना चाहिए, because water fasting के दौरान उनका शुगर लेवल काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप हो सकता है, इससे उनको काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। साथ ही में जिनको माइग्रेन का प्रॉब्लम है उनको भी water fasting नहीं करना चाहिए और जिनकी भी सर्जरी हुई है उनको भी water fasting नहीं करना चाहिए। और water fasting के दौरान किसी किसी लोगों का यूरिक एसिड भी स्पाइक हो जाता है। और जब भी आप water fasting प्लान कर रहे हैं उसके पहले अपने डॉक्टर या फिर किसी अच्छे न्यूट्रिशनिस्ट को हायर करिए जो आपको सही तरीके से water fasting करने का तरीका बताएंगे। और इसके बारे में ज़्यादा कुछ जानना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए और मुझे INSTAGRAM पे फॉलो करिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाके आप डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं। साथ ही में जो रेड कलर का सब्सक्राइब वाला बटन है उसे प्रेस कर दीजिए, बाजू वाला जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए। Hope you like this video. If you did, then please like, share, subscribe our YouTube channel. Keep pumping. Stay blessed.
Get it right, dead on sight, like.